Assalamualaikum, welcome to Ghare family blog. कैसे आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। तो आज मैं आप लोगों से अपने मुंब्रा के घर का होम टूर करा रही हूँ। ये देखिए, ये गली थी हमारी, इंटर करें हम लोग अंदर। ये एक गली में छः बंगले हैं, इस तरफ तीन और इस तरफ तीन। ऐसे ही बाजू की गली में सब ऐसे ही बनाया था उसने। टोटल बत्तीस बंगले की ये कॉलोनी थी हमारी। अब ये हमारा जो ब्लैक कलर का आप गेट देख रहे हैं, ये हमारा मेन गेट है बड़ा। यहाँ से एंट्री करेंगे अंदर। जैसे ही एंट्री करेंगे ग्राउंड फ्लोर पे हमारा घर है। ये देखिए यहाँ पर, और ये इनको इन्वर्टर रखे हैं जो लोग रहते हैं, मेरी जेठानी वगैरह रहते हैं उधर इन्वर्टर रखे हुए उनके। और ये पानी की टाकी बनाई हुई है हम लोग ज़मीन के अंदर, मीटर वगैरह सब कुछ। और ये जो मैं दरवाज़ा आपको बता रही हूँ ये हमारा घर है, लेकिन हम लोग ने रेंट पे दिया है, इसके लिए हम लोग अंदर से बता नहीं सकते। ग्राउंड फ्लोर पर हम लोग रहते थे पहले, तो हम लोग जब पुनः शिफ्ट हो गए तो रेंट पे दे दिया हम लोग ने वो घर। तो उसको हम लोग ओपन करके मैं नहीं बता सकती। अब हम लोग चलेंगे फर्स्ट फ्लोर पे। फर्स्ट फ्लोर पे मेरे जेठ जेठानी का घर है, लेकिन उन लोग भी बाहर रहते हैं कुवैत में। लेकिन वो घर मैं आपको ओपन करके बताऊंगी, क्योंकि सारे घर हम लोग इसी एक जैसे ही बनाए हैं। ग्राउंड फ्लोर दो माले के हम लोग ने बनाई है घर, सब फ्लैट सिस्टम बनाए हैं, टू बी एच के, तो सेम सेम पूरे वैसे ही है, आप देख सकते हैं। और ये रूम आपने शायद देखा होगा मेरे ट्वेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी में। जैसे हम लोग एंट्री करेंगे तो राइट हैंड पे हमारा हॉल है, ये देखिए ये हॉल है उनका। और थोड़ा आपको गंदा दिखेगा क्योंकि घर बंद था काफ़ी टाइम से, बंद रहता है, कोई रहता नहीं है। उन लोग साल में एक बार ही आते हैं, फिर भी सफाई वगैरह करके रखते हैं थोड़ी थोड़ी। ये देखिए ये हॉल है और ये उनका कबट है, सामने टीवी वगैरह लगी हुई है, सब कुछ सामान तो सब कुछ है क्योंकि वो आते रहते हैं इसके लिए। तो जैसे हम लोग हॉल से निकलेंगे बाहर तो फिर राइट हैंड में दूसरा हमारा एक छोटा बेडरूम है। ये हॉल पहले आप अच्छे अच्छे से देख लो, काफ़ी बड़ा हॉल है ये। बड़े बड़े हमने हॉल बनाए, रूम बनाए, क्योंकि हमारा जगह बाहर पहले बंगला छोटा था तो जगह बाहर थी सारी, हमने अंदर कवर करके बड़े बड़े रूम बनाए। तो ये देखिए ये राइट हैंड पे इधर भी हॉल के बाजू में एक बेडरूम है जो मैंने ओपन नहीं किया क्योंकि सारा सामान उनका रखा हुआ है, मैंने ओपन करके नहीं आपको बताया है। और किचन हम लोग ने ओपन रखा है, इस तरह पेसेस दिखता है, बड़ा दिखता है, लेकिन बाहर से आने के बाद अंदर किचन दिखता नहीं है। हमने बीच में दीवार नहीं उसको बनाई है। देखिए ये किचन है, सब कुछ सामान रखा हुआ है, कबर्ड वबर्ड सब बने हुए हैं और किचन भी काफ़ी बड़ा है। कितने सारे लोग भी आएंगे तो पकाने के लिए हम लोग को प्रॉब्लम नहीं होती, क्योंकि हमारे घर में कुछ ना कुछ फंक्शन होते रहते हैं। और इधर एक कॉमन टॉयलेट बाथरूम है बाहर, ये भी, और ये मास्टर बेडरूम है। इसके अंदर ये जो घुसने के साथ आप देखेंगे इधर भी टॉयलेट बाथरूम है।
और ये भी काफ़ी बड़ा हमारा बेडरूम है, पलंग कबर्ड उनका सब कुछ रखा हुआ है। और ये बारिश की वजह से दीवारें देखिए कितनी गीली गीली हो गई है, कलर ख़राब हो गया है, क्योंकि पीछे की साइड है तो बारिश का पानी पूरा दीवारों में लग जाता है, उसकी वजह से ये कलर ख़राब हो जाता है। एक साइड की दीवार देखिए अब ख़राब दिख रही है। अब इधर से ही सीधा बाहर निकलेंगे और हम लोग सेकंड फ्लोर पे जाएंगे। ये देखिए सेकंड फ्लोर पे मेरी बड़ी जेठानी रहती है, तो उधर का मैंने शूट नहीं किया है, उनके बच्चे वगैरह थे काफ़ी, वो मैं आपको अगले वीडियो में उन लोगों से मिलाऊंगी। अब हम सेकंड फ्लोर के बाद ऊपर टेरिस भी आपको मैं बताती हूँ, काफ़ी बड़ी टेरिस है और हम लोग के घर के फंक्शन ऊपर ही होते हैं। ये देखिए ये टेरिस, हमारे बच्चों की बेटियों की शादी वगैरह हो गई तो टेरिस पे हमने हल्दी मेहंदी का पूरा फंक्शन इधर ही करते हैं। ऊपर हमने पतरे वगैरह डाल कर लिए ताकि पानी लीकेज ना हो जाए टेरिस, क्योंकि दो तीन साल हो जाते हैं तो फिर लीकेज का प्रॉब्लम शुरू हो जाता है। और ये आजू बाजू देखिए हमारे सब बंगले हैं, पीछे साइड बिल्डिंग है, सब लोगों ने सब आजू बाजू पहले बहुत छोटे छोटे से बंगले थे तो सब लोगों ने अच्छे खासे बड़े दो दो माले के बंगले बनाए हैं। ये देखिए ये मैंने पहले ननन के यहाँ जब मैंने वीडियो बनाया था ये बंगला आपको बताया था, ये काफ़ी बड़ा उसने बिल्डिंग के जैसा बंगला बना दिया है। ये हमारे पीछे बहुत सालों के पुराने पड़ोसी है हमारे सारे, बहुत पुराने पड़ोसी है। जब भी जाते हैं तो हम लोग मुलाकात ज़रूर करते हैं उन लोगों से। ये उनका पीछे में बंगला है। और इसी तरह पूरी हमारी कॉलोनी पहले बहुत खूबसूरत लगती थी जब सारे बंगले छोटे थे। ये ऊपर से भी मैं आपको बता रही हूँ नीचे अपने गली का नज़ारा। तो आप लोगों ने ये अलमास की गली देखी होगी, क्योंकि हमारे गली से बाहर ही तंदूरी की दुकान है, वहाँ पर से एंट्री होती है, तो वो देखे होगे। और उसके बाजू के गली में मेरे ननन का घर है, सात नंबर उनका बंगले का। इधर बंगले नंबर से चलते हैं, एक नंबर दो नंबर ऐसे, क्योंकि लाइन से बंगले हर गली में उसने छः छः बंगले बताया है उस हिसाब से। और ये देखिए ये, ये सब पहाड़ का मैं बता रही हूँ आपको, क्योंकि पहले हमारे घर से पहाड़ दिखता था आसानी से। तो यहाँ तक ही था हमारा होम टूर। कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताना मेरा मुंब्रा का घर। तो चलिए मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।